Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी कंप्यूटर लर्निंग के ऊपर नेक्स्ट वीडियो। इससे पहले भी हमने कुछ वीडियोस आपको बताई थी कि आपने जो कंप्यूटर है उसको आप इजी वे से कैसे सीख सकते हो, तो वो वीडियोस आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हो। आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी फ़ॉन्ट्स के ऊपर कि आपने अपने कंप्यूटर पर जो फ़ॉन्ट्स हैं उसको आपने कैसे इंस्टॉल करना है। अगर मैं बात करूं कि अगर आपने अपने कंप्यूटर पर कोई पंजाबी या हिंदी के फ़ॉन्ट्स आप उसमें इंस्टॉल करना चाहते हो तो वो आप कैसे कर सकते हो। मोस्टली कई बार आप क्या करते हो कि हमारे पास कोई लेटर आती है और वो पंजाबी में टाइप है या फिर वो हिंदी में टाइप है, तो आपके कंप्यूटर पर वो क्या होती है, वो ओपन नहीं हो पाती। ओपन होती है बट आपको पता नहीं चलता कि उसमें लिखा क्या है, क्योंकि वो प्रॉपर फ़ॉन्ट जो होता है वो आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल नहीं है। तो उस फ़ॉन्ट को आपने कैसे इंस्टॉल करना है वो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसे कि हम स्टार्ट मेन्यू पर जाते हैं एंड then यहाँ पर मैं वर्ड पर जाता हूँ। तो जब आप वर्ड को ओपन करते हो या फिर आप एक्सेल को ओपन करते हो, मान लीजिए कि मैंने एक्सेल को ओपन किया है, तो जो वर्ड और एक्सेल के रिगार्डिंग्स जो आपकी वीडियोस हैं वो भी हम लेके आएंगे इन फ्यूचर कि आपने इनको कैसे यूज़ करना है। बट जिनको आता है थोड़ा बहुत, मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि जैसे कि यहाँ पर आपके पास क्या आता है फ़ॉन्ट्स का, ये फ़ॉन्ट्स के डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स होते हैं यहाँ पर हमारे पास कि आपने कौन कौन से डिज़ाइन के जो फ़ॉन्ट्स हैं उसमें आपने यहाँ पर लिखना है। तो जैसे कि यहाँ पर अब हमने लिखना है पंजाबी में, तो यहाँ पर हमारे पास वो पंजाबी का फ़ॉन्ट भी तो होना चाहिए, तभी आप लिख पाओगे। तो उस फ़ॉन्ट को आपने कैसे इंस्टॉल करना है अपने सिस्टम पर, तो यहाँ पर आपको करना क्या पड़ेगा, देखिए आप माई कंप्यूटर पर जाएंगे, माई कंप्यूटर पर आपको मिलेगी सी ड्राइव। सी ड्राइव में हमारे पास मोस्टली क्या होती है, विंडोज़। विंडोज़ नाम का एक फोल्डर होता है, विंडोज़ नाम का, तो आपने इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा फ़ॉन्ट नाम का फोल्डर यहाँ पर। तो जितने भी आपके फ़ॉन्ट्स होते हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपने करना क्या है कि अगर किसी एक कंप्यूटर में जहाँ पर आपको लगता है कि जो सारे के सारे जो पंजाबी के फ़ॉन्ट्स हैं वहाँ पर ऑलरेडी हैं, तो आपने सिंपली वहाँ से फ़ॉन्ट्स को आपने क्या करना है, कॉपी कर लेना अपनी पेन ड्राइव पर। और अगर आपके कंप्यूटर में वो फ़ॉन्ट्स नहीं है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कॉपी करके रखे हुए हैं कुछ पंजाबी के फ़ॉन्ट्स, तो मैं इन सभी फ़ॉन्ट्स को क्या करता हूँ, यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ एंड then मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ। कॉपी किया उन फ़ॉन्ट्स को और मैं यहाँ पर सी ड्राइव में जाकर, माई कंप्यूटर में जाकर, विंडोज़ में जाकर, माई कंप्यूटर में जाकर सी ड्राइव में एंड then Windows में एंड then fonts में सिंपली मैंने यहाँ पर कहा क्या कर देना है, इसको पेस्ट कर देना है कहीं पे भी। तो मैं यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है हमारे पास पेस्ट का, तो मैं इन सभी फ़ॉन्ट्स को क्या करता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ। आप यस कीजिए, और ये सारे के सारे जो आपके फ़ॉन्ट्स हैं यहाँ पर क्या हो जाएंगे, इंस्टॉल हो जाएंगे। सिंपली कॉपी एंड पेस्ट। अब इसको आप क्या कर सकते हो, चेक कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर वर्ड में जाता हूँ तो यहाँ पर जो आपका फ़ॉन्ट्स है, यहाँ पर देखिए आपके पास अनमोल लिपि, अगर आपने कुछ भी लिखना है तो यहाँ पर आप लिख सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर कुछ भी पंजाबी में लिखना चाहता हूँ तो वो आप यहाँ पर पंजाबी में टाइपिंग कर सकते हो। पर उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि इसको कैसे टाइप करते हैं, कैसे लिखते हैं। तो मान लीजिए कि आपके पास फ़ॉन्ट्स नहीं है तो आप उसको गूगल पर जाकर भी आप क्या कर सकते हो, सर्च कर सकते हो। गूगल में जाइए, आपको जो फ़ॉन्ट चाहिए उस फ़ॉन्ट का नाम लिखिए, जैसे कि अनमोल, और आप टाइप कीजिए अनमोल लिपि फ़ॉन्ट। आप यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे लिंक मिल जाएंगे, कहीं से भी आप इसको क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। तो वो जो फाइल आपकी डाउनलोड होगी उसको आपने कॉपी करके वहीं आपने माई कंप्यूटर में जाकर और सी ड्राइव में जाकर विंडोज़ में जाकर आपने वहाँ पर जो फ़ॉन्ट नाम का फोल्डर है वहाँ पर आपने पेस्ट कर देना है। एंड then वो फोल्डर आपके सिस्टम में क्या हो जाएगा, इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो की आपने जो फ़ॉन्ट्स हैं उसको आपने अपने सिस्टम पर कैसे इंस्टॉल करना है। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद।